यहां मौजूद रिच जाइगांटिक डेल्टा बंगॉल की एकनॉमिक ग्रोथ के लिए इतना बेनिफीशल था कि बंगॉल शुरू से ही ट्रेड के लिए एक कमर्शिल हब बना रहा। एक तरफ बे अफ बंगॉल और दूसरी तरफ हिमाले से सटी खुबसूरत वादिया हमेशा ही बंगॉल को समरिध और सुन्दर बनाती रही है। सेकिंड सेंचुरी से फिफ्टीन्थ सेंचुरी में इसी सिल्क रूट से बंगॉल में बनने वाला सिल्क, कौतन और हैंडीक्राफ्ट आइटम्स भारी देशों में भेजा जाता था। अच्छी कनेक्टिविटी के चलते कई उरोपियन ट्रावलर्स भी इसी रूट से साउथ इस्ट एशिया की यात्रा करते थे और अपनी ट्रावल डायरीज में बंगॉल की टेक्स्टाइल इंडस्ट्री को टॉप क्लास बताते थे। 15th सेंचुरी के एक पॉर्चुगीज ट्रावलर ने भी बंगॉली मैनुफेक्ट्रिंग की तारीफ की थी। हाल ये था कि अंग्रेज के आने से पहले बंगाल में हैंडलूम इंडस्ट्री बड़ी शान से चलती थी। फेमस ट्रावलर मारको पोलो ने भी अपने ट्रावल अकाउंट में बंगाल का जिक्र करते हुए यहां के कॉटन की तारीफ की थी। खास कर यूरोपियन्स को ढाका सिटी और सोनार गाओ का मुसलिन और मालदा और शांतिपुर का मल-मल बहुत पसंद आता था।